नमस्कार दोस्तों इस विडियो में मैं आपको आमल की एक आदशी की कथा कहने जा रहे हैं ये कथा सुना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है तो चलो कथा शुरू करते हैं पौरानिक मान्यता के अनुसार वेदिश नाम का एक नगर था उस नगर में ब्राह्मन, क्षत्रिय, वेश्य और शूद्र रहते थे वहां रहने वाले सभी नगरवासी विश्नु भग्त थे और वहां कोई भी नास्तिक नहीं था उसके राजा का नाम था चैतर्थ, राजा चैतर्थ विद्वान थे और वो बहुत धार्मिक थे उनके नगर में कोई भी व्यक्ती दरिद्र नहीं था, नगर में रहने वाला हर शक्स एकादशी का व्रत करता था एक बार फालगुन महीने में आमल की एकादशी आई, सभी नगरवासी और राजा ने ये व्रत किया और मंदिर जाका रावले की पूजा की और वही पर रातरी जागरण किया तब ही रात के समय वहां एक बहेलिया आया जो की घोर पापी था, लेकिन उसे भूख और प्यास लगी थी इसलिए मंदिर के कोने में बैठकर जागरण को देखने लगा और विश्नु भगवान वह एकादशी महात्मिय की कथा सुनने लगा इस तरह पोरी रात बीट गई, नगरवासियों के साथ बहेलिया भी पोरी रात जागा रहा सुबह होने पर सभी नगरवासी अपने घर चले गए, बहेलिया भी घर जाकर भुजन किया लेकिन कुछ समय के बाद बहेलिया की मौत हो गई, हालां कि उसने आमल की एकादशी व्रत कथा सुनी थी और जागरन भी किया था, इसलिए वह राजा विदूरत के घर जन्म लिया, राजा ने उसका नाम वसोर्त रखा, बड़ा होकर वह नगर का राजा बना, एक दिन वह श केला देखकर उसे मारने की योजना बनाने लगे, उन्होंने कहा कि इसी राजा के कारण उन्हें देश निकाला दिया गया, इसलिए इसे हमें मार देना चाहिए, इस बात से अंजान राजा सोता रहा, मलेचों ने राजा पर हत्यार फेकना शुरू कर दिया, लेकिन उनके शस्त्र राजा पर फूल बनकर गिरने लगे, कुछ देर के बाद सभी मलेच जमीन पर मृत पड़े थे, वही जब राजा की नींद खुली तो उन्होंने देखा कि कुछ लोग जमीन पर मृत पड़े हैं, राजा समझ गया कि वो सभी उसे मारने के लिए आय थे, लेकिन कि असी ने उन्हें ही मौत की नींद सुला दी, ये देखकर राजा ने कहा कि जंगल में ऐसा कौन है, जिसने उसकी जान बचाई है, तब ही अकाश्वानी हुई कि हे राजन भगवान विश्नु ने तुम्हारी जान बचाई है, तुमने पिछले जन्म में आमल की एकादशी व्रत कथा सुना था और उसी का फल है कि आज तुम शत्रों से घिरे होने के बावजूद जीवित हो, राजा अपने नगर लोटा और सुखी पूर्वक राज करने लगा और धर्म के कार्य करने लगा,